हे गाइस, हम लोग UP GK को पढ़ रहे हैं तो UP GK को मैंने आज डिस्ट्रिक्ट वाइज ना लेके इसको मैंने एक टॉपिक वाइज लिया है। डिस्ट्रिक्ट वाइज मुझे ऐसा लग रहा था कि काफ़ी टाइम ले रहा है, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है फिर छूट जाए, तो पहले हम लोग इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ेंगे, उसके बाद फिर जो टाइम रहेगा उसमें डिस्ट्रिक्ट वाइज पढ़ेंगे। ओके, तो देखिए आज जो मैंने टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक लिया, कला, संगीत, नृत्य, उत्सव, मेले, पर्व, बोला, ये जो मैंने सोर्स उठाया है ये परीक्षा वाणी जो यूपी की बुक है, बहुत ही अच्छी बुक है, तो इसी से मैंने ये टॉपिक उठाया। थोड़ा अलग से भी पढ़ेंगे और जो ये कंटेंट है वो कहाँ से लिया है, परीक्षा वाणी का है पूरा, उसी की पीडीएफ है ये। ओके, तो देखिए पहला है प्रदेश में सांस्कृतिक विभाग की स्थापना की गई। देखिए है क्या, हमारा जो उत्तर प्रदेश है वहाँ पे, यहाँ पे ब्रज, अवध हो गया, बुंदेलखंड हो गया, रुहेलखंड का इलाका हो गया, ये सब यूपी के सांस्कृतिक विरासत के क्षेत्र हैं। ठीक है, अब यहाँ पे बुंदेलखंड की बात हुई तो आपको पता है कि जैसे झांसी, जालौन, ललितपुर, चित्रकूट, हमीरपुर, बांदा, महोबा, सात जिले जो हैं वो बुंदेलखंड क्षेत्र में आते हैं। ठीक है, और अगर रुहेलखंड की बात करें तो बिजनौर, मुरादाबाद, बदायूं, बरेली, पीलीभीत, शाहजहाँपुर, रामपुर और ये सब जो हैं ये कहाँ रुहेलखंड में आते हैं। ठीक है, और अगर बघेलखंड की बात करें तो बघेलखंड जो, जो काफ़ी कंफ्यूजन रहती है कि रुहेलखंड, बुंदेलखंड और बघेलखंड में, तो ये सोनभद्र का इलाका है और कुछ इधर मिर्ज़ापुर, प्रयागराज का भी हिस्सा, जैसे वैसे तो ये अवध में आ जाता है प्रयागराज का, लेकिन कुछ पार्ट जो है वो बघेलखंड में माना जाता है, और पूरा वैसे देखें तो सोनभद्र का इलाका बघेलखंड का है। ठीक है, ये तो नॉलेज के लिए हो गया हमारा। तो देखिए क्या है, विभिन्न प्रकार की पुरातात्विक, साहित्यिक और ऐतिहासिक कलात्मक गतिविधियों का संरक्षण प्रदान करने के लिए, उसे प्रमाणित करने के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में 1957 में यूपी में सांस्कृतिक विभाग की स्थापना की जाती है। ठीक है, फिर उसके बाद उन्नीस सौ छियानबे में 1996 में जो संस्कृत विभाग है उसके द्वारा मंडल जिला स्तर पर संस्थानों का निर्माण किया जाता है। जो भातखंडे संगीत संस्थान था, ठीक है, जो विष्णु नारायण भातखंडे के नाम पे 1926 की बात है, उसमें लखनऊ में मैरिज कॉलेज की स्थापना की जाती है। ठीक है, 1960 में से भातखंडे के नाम पे हिंदुस्तानी संगीत संस्थान किसे बोले, मैरिज कॉलेज को बोल दिया जाता है। उन्नीस सौ में 66 में सांस्कृतिक विभाग के अधीन कर दिया था, क्योंकि आपको पता है कि 1957 में सांस्कृतिक विभाग की स्थापना हो गई थी, तो उसके बाद उन्नीस सौ में संस्कृत विभाग के अधीन कर दिया जाता है। 2000 में इसे डीम्ड यूनिवर्सिटी घोषित कर दिया जाता है। जैसे थोड़े से और हैं, जैसे यूपी का संगीत नाट्य अकादमी कहाँ पे, लखनऊ में उन्नीस सौ तिरसठ में इसकी स्थापना हुई थी। राज्य ललित कला अकादमी की बात करें उन्नीस सौ बासठ में लखनऊ में ये भी है। ठीक है, और अगर बोले अयोध्या शोध संस्थान तो अयोध्या से ही है कि अयोध्या में है, 1986 में इसकी स्थापना हुई थी। यूपी जैन विद्या शोध संस्थान 1990 में, ये कहाँ पे, ये भी लखनऊ में है। भारतेंदु नाट्य अकादमी की बात करें 1975 में इसकी स्थापना होती है, लखनऊ में है। कथक अकादमी ये भी लखनऊ में है, 88 टू 89 के बीच इसकी स्थापना हुई थी।
ओके, इतना हमारे नॉलेज के लिए इतना हमें पता होना चाहिए। दूसरा है प्रदेश के प्रमुख सांस्कृतिक क्षेत्र कौन से हैं? तो प्रदेश के प्रमुख सांस, अभी आपने पढ़ा ही था कि ब्रज, अवध, बुंदेलखंड, रोहिलखंड, भोजपुरी क्षेत्र जो मैंने बताया, ये हमारे सांस्कृतिक क्षेत्र हैं। प्रदेश में स्थापत्य कला के प्राचीनतम जो नमूने हैं वो कहाँ से मिलते हैं? तो सारनाथ हो गया, कौशाम्बी हो गया, कुशीनगर आदि स्थानों से इसके जो नमूने, इसके साक्ष्य मिलते हैं। ओके, ये हमें पता होना चाहिए। तो ये स्थापत्य कला की बात है, तो स्थापत्य कला के बारे में भी थोड़ा बहुत जान लेते हैं। देखिए, जो स्थापत्य कला जैसे कि मौर्यकालीन बोला गया प्राचीनतम साक्ष्य इसके मिलते हैं, तो इसका जो निर्माण है वो चुनार के जो बलवा पत्थर से किया गया था, ठीक है। जो इसके जो अवशेष हैं यहाँ पे अधिकतर जो निर्माण है चुनार के बलवा पत्थर से किए गए। मंदिरों का विकास कब होता है? वो गुप्त काल में होता है। तो मंदिर निर्माण कला का विकास कब होता है? गुप्त काल में होता है। जैसे देवगढ़ का दशावतार मंदिर हो गया जो कि विष्णु भगवान मंदिर है। अशोक के समय के मथुरा में जो परखम बोरदा की प्रतिमाएं हैं, यक्ष की और सर की शैली हो गई, जैसे कि अटाला मस्जिद हो गया इब्राहिम सरकी का जो कि जौनपुर में है, ठीक है। अटाला मस्जिद कहाँ पे? जौनपुर में। खालिस, मुखलिस, झंझरी, लाल दरवाज़ा जो कि जौनपुर में है। लाल दरवाज़ा किसने जौनपुर वाला बना था? बीबी राजे ने इसको करवाया था, ठीक है। तो खालिस, मुखलिस, झंझरी, लाल दरवाज़ा ये सब कहाँ? जौनपुर में पड़ते हैं, ठीक है। देखिए, अगर हम स्थापत्य कला की बात करें तो आपको पता होना चाहिए भाई आगरा स्थापत्य कला मुगल जो काल है उसमें आगरा काफ़ी फेमस है। तो आपको पता है कि आगरा का जो प्रसिद्ध किला है, ठीक है, जो अकबर शैली का प्रथम स्मारक माना जाता है, ठीक है, तो उसके वास्तुकार कौन थे? कासिम खां थे। इलाहाबाद का किला, ठीक है, जिसको डिज़ाइन किसने किया था? कासिम खां ने किया था। और तो जो ये हमारा अकबर शैली का जो प्रथम स्मारक है आगरा का प्रसिद्ध किला, उसे किसने, उसके वास्तुकार कौन हुए? कासिम खां हुए। तो इस किले में दो दरवाजे हैं, एक पश्चिम में स्थित है जिस दरवाजे को दिल्ली दरवाज़ा बोला जाता है, कहाँ पे? जो आगरा के किला उसकी बात कर रही हूँ, और जो पूर्व में है उसे अमर सिंह का दरवाज़ा बोला जाता है। यहीं पे इसी किले के अंदर शहजादे सलीम के रहने के लिए महल का भी निर्माण कराया गया जिसे जहांगीरी महल कहा जाता है, और वहीं के उसी दाईं और अकबरी महल का भी निर्माण कराया गया है, ठीक है। फतेहपुर सीकरी का निर्माण कार्य जो है, फतेहपुर सीकरी में भी आपको पता है कहाँ पे, आगरा ही में पड़ता है, तो इसको एक आगरा तो अलग हो ही गया और ये फतेहपुर सीकरी जो कि वहीं पे, तो फतेहपुर सीकरी जो है वो अकबर ने सूफी संत शेख सलीम चिश्ती के प्रति आदर भाव प्रकट करने के लिए आगरा से ही वहीं पे जो मेन शहर है वहाँ से तेईस मील की दूरी पे एक शहर का निर्माण कराया। तो गुजरात विजय के बाद इसे सीकरी को जो है उसे फतेह कर लिया था, इस वजह से फतेह सी, फतेहपुर सीकरी नाम दे दिया जाता है, ठीक है। यहीं पे फतेहपुर सीकरी में दीवाने आम का निर्माण कराया। दीवान आम मतलब जहाँ पे एक आम लोग वहाँ पे बैठे, प्रशासकीय भवन का निर्माण करा, अपना दरबार लगाते थे और दीवान खास का भी निर्माण करा तो जहाँ खास लोग रहते थे, ठीक है। और पंचमहल का निर्माण कराया तो ये पंचमंजिली इमारत थी तो जिसे हवा महल के नाम से भी जाना था, पंच महल को हवा महल के नाम से भी जानते, ध्यान रखिएगा। जोधाबाई का महल वहीं पे है, ठीक है। तो अकबर ने फतेहपुर सीकरी में सबसे ऊँचा प्रवेश दरवाजा, बुलंद दरवाजे का निर्माण कराया। फतेहपुर सीकरी में ही जामा मस्जिद तथा शेख सलीम चिश्ती के मकबरे का भी निर्माण कराया। ऐसे बहुत सारे जो हैं वो इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। एक एतामुद्दौला का मकबरा, एतामुद्दौला के मकबरा कहाँ पे है? ये भी आगरा ही में पड़ता है। तो इसका जो है नूरजहां जो थी, नूरजहां ने इसका निर्माण कराया था, ठीक है। और जो इनके पिता थे उनका नाम मिर्ज़ा ग्यास बेग था, तो उन्हीं का दूसरा नाम इतामुद्दौला था, इस वजह से इसे इतामुद्दौला का मकबरा बोला जाता है, ठीक है। बोला जाता है कि ये ऐसी इमारत थी जो पूर्ण रूपेण बेदाग संगमरमर से बनी हुई थी, ठीक है। तो ये तो इमारतों के बारे में हो गया, ये हमें पता होना चाहिए था। और तो फिलहाल मुगल काल की बहुत सारी इमारतें थी, लेकिन हमने यूपी की जो मुख्य मुख्य थी उनको देखा। ओके, अब जैसे हो गया हमारा अकबर के समय वृंदावन मंदिर, जहाँ के दो मंदिर जैसे गोविंद देव का मंदिर और जगत किशोर मंदिर हो गया। ओके, बड़ा इमामबाड़ा जो कि लखनऊ में है, आसफ़ुद्दौला ने इसका के समय इसका निर्माण होता है। केसकबार का मकबरा वो भी लखनऊ में पड़ता है। लाल बरदरी वो भी लखनऊ में पड़ता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस वजह से हमें पता होना चाहिए था। ओके, तो देखिए आगे हमारा क्या है, मंदिर निर्माण कला का विकास कब हुआ? गुप्त काल में हुआ। गुप्तकालीन मंदिरों के साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? देवगढ़, दशावतार मंदिर झांसी, भीतरगांव कानपुर, भीतरी, ये ध्यान रखना है भीतरी कहाँ पे? गाजीपुर से। भीतरगांव और भीतरी में कंफ्यूजन होती है, तो भीतरगांव कानपुर का, भीतरी गाजीपुर का है। मध्यकाल में स्थापत्य कला की दो प्रमुख शैली, सरकी आपको अटाला मस्जिद ध्यान है, और मुगल जो कि आगरा शैली हो गई, ठीक है। तो ये पता सरकी शैली का जो उत्तम नमूना है वो कौन सा? अटाला मस्जिद है जौनपुर में। मुगल शैली का ताजमहल हो गया। आधुनिक स्थापत्य कला की जो शैली है वो लखनऊ शैली हो गई। लखनऊ शैली का विशुद्ध नमूना कौन सा? बड़ी इमामबाड़े का हॉल हो गया, ये हमें पता होना चाहिए। ओके, चलिए आगे आते हैं चित्रकला में। चित्रकला के प्राचीनतम नम, जो नमूने मिर्जापुर, सोनभद्र के सोनगढ़ा और लिखनियांद्री, मानिकपुर, जोगीमारा, होशंगाबाद, रायगढ़ आदि स्थलों के शैलों व गुफाओं में मिलते हैं। देखिए यहाँ पे आया है मानिकपुर का नाम, ये कहाँ पे पड़ता है? ये प्रतापगढ़ में पड़ता है। रायगढ़, लिखनियांद्री, लिखनियांद्री तो सोनभद्र में है, क्योंकि लिखा ही है सोनभद्र के सोनगढ़ा व लिखनियांद्री इंपॉर्टेंट ऐसे पूछा सकता है। चित्रकला के प्राचीनतम नमूने यहाँ पे मिलते हैं। सोनभद्र की पंचमुखी गुफाएँ हो गई।
ओके, देखिए इस अगर चित्रकला की बात करें तो जो अकबर थे और तो अकबर के समय दसवंत और बसावन काफ़ी फेमस चित्रकार थे, ठीक है। हुमायूं के दो हुमायूं के दरबार में दो चित्रकार काफ़ी फेमस है, अब्दुल समद थे और मीर सैयद अली। अब्दुल समद और मीर सैयद अली, ये अब्दुल समद और मीर सैयद अली अकबर के काल में भी रहते हैं, लेकिन विशेषकर जो इनका पहले अब्दुल समद और मीर सैयद अली, क्योंकि उनके अकबर के पिता ही वो थे हुमायूं जी, तो उस समय पहले ये थे, फिर बाद में अकबर के समय भी रहे, बाद में जो अकबर के समय चित्रकार फेमस हुए दसवंत और बसावन होते हैं, तो दसवंत और बसावन ध्यान रखिएगा अकबर के समय काफ़ी फेमस होते हैं। मध्यकाल की प्रमुख चित्रकला शैलियाँ मुगल, आगरा, मथुरा, ब्रज, बुंदेली शैली हो गई। मुगल चित्रकला शैली की नींव रखी थी किसने? हुमायूं ने। मुगल चित्रकला शैली का स्वर्णकाल जहांगीर के काल को बोला जाता है। काशी नरेश के संरक्षण में विकसित चित्रकला शैली अपभ्रंश और कंपनी शैली थी। आधुनिक चित्रकला की प्रमुख शैलियाँ वास, टेम्पा या लखनऊ शैली हो गई। प्रदेश की चित्रकला विकास में ग्राफिक विद्या की शुरुआत किसने की थी? तो जो चित्रकला विकास में ग्राफिक की बात करी जाए तो ललित मोहन सेन ने करी थी। ललित मोहन सेन, ग्राफिक विद्या। और लखनऊ चित्रकला शैली के जनक असित कुमार हलदार को बोला जाता है। ओके, चमन सिंह ने चित्र व मूर्तिकला पर पुस्तकें लिखी थी, पचास से अधिक, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर नेक्स्ट है संगीत काल, संगीत कला के बारे में, शास्त्रीय गायन वादन के बारे में, फिलहाल इसको हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। थोड़ा बहुत जान लेते हैं, जैसे मध्यकाल के प्रमुख संगीतकार कौन है? स्वामी हरिदास, कश्यप, शार्दुल, दत्तिल, मातंगम, अभिनव गुप्त हो गए, हरिपाल, अमीर खुसरो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अदारंग सदारंग भी इंपॉर्टेंट है, वाजिद अली शाह, तानसेन, बैजू, हुसैन सरकी आदि थे। ईरानी फारसी भारतीय रागों का मिश्रण किया है अमीर खुसरो ने। कव्वाली, तराना, कौल कलवाना आदि शैलियों की खोज अमीर खुसरो ने की। तबला और सितार का आविष्कार किया अमीर खुसरो ने। मंदिरों में संगीतबद्ध अर्चना पद्धति की शुरुआत करी वल्लभाचार्य ने। इंपॉर्टेंट है, देखिए कव्वाली का, तबला का और ईरानी फारसी रागों का मिश्रण जो अमीर खुसरो ने किया था, लेकिन मंदिरों में संगीत पर अर्चना पद्धति की शुरुआत किसने? वल्लभाचार्य ने करी थी। प्रसिद्ध संगीतक भक्त स्वामी हरिदास के संगीतबद्ध रचनाएं हैं श्री केलीमाल अष्टा दस है। क्या? श्री केलीमाल अष्टा दस है। स्वामी हरिदास जी रहते थे निधिवन वृंदावन में रहते थे, रहते निधिवन वृंदावन में थे, लेकिन इनका जन्म कहाँ हुआ? हरिदासपुर, जो कि अलीगढ़ में पड़ता है। ध्रुपद धमार राग का प्रवर्तन को स्वामी हरिदास, तो ध्रुपद धमार राग रिलेटेड है क्या? स्वामी हरिदास जी हैं। कृष्ण भक्त स्वामी हरिदास प्रसिद्ध थे ध्रुपद गायन के लिए। तानसेन, बैजू गोपाल आदि आठ शिष्य थे स्वामी हरिदास। कहा जाता है स्वामी हरिदास के जो आठ शिष्य थे उसमें तानसेन, बैजू गोपाल काफी फेमस थे, ठीक है। तो इतना हम लोग रखते हैं इस पे, फिर आगे इसी को आगे बढ़ाएँगे, ठीक है। इसमें इतना ही रखते हैं क्योंकि जो संगीत का है वो काफ़ी बड़ा टॉपिक है, इसके घराने भी हमें पढ़ने हैं, तो वो अलग-अलग तरीके से पहले समझेंगे तब इसको पढ़ेंगे। ओके, thank you, इतना ही रखते हैं।